Spoken English sabhi ki jarurat hai, fluent English sabhi ka sapna hai. Guys ye dono hi cheezein aap tabhi achieve kar sakte hain jab aap apni practice dalenge. मतलब आप एक लैंग्वेज तो बुक से भी सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, बट बोल तो तभी आप पाएंगे जब आप बोलने की कोशिश करेंगे। तो Guys सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो होती है किसी भी चीज़ को सीखने के लिए वो है practice, और spoken english में आपको बोलकर practice करनी है। और उसके लिए मैं लेकर आई हूँ आपके लिए ये वीडियो जिसमें आप इसी एक वीडियो में practice भी कर लेंगे। Guys सबसे aham role जो ada karta hai आपकी practice में वो है daily use sentences, क्योंकि अगर आप दिन भर english बोलते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा english बोलते हैं, तो आप किसी भी तरीके का exam या फिर किसी भी तरीके का Interview Crack कर सकते हैं चुटकियों में। और वो इसलिए क्योंकि आपकी आदत बनी हुई है english में बोलने की। अगर आदत नहीं है तो इस वीडियो के थ्रू आपको आदत डालनी है। और सिर्फ यही वीडियो नहीं है, इसके साथ बहुत सारी और ढेरों वीडियोज़ हैं जिनमें मैंने आपको daily use sentences दिए हैं। इस वीडियो में मैं आपको दे रही हूँ 51 daily use sentences जिनके साथ आपको करनी है practice. जब मैं एक बार sentence को बोलती हूँ और उसके बाद दोबारा बोलती हूँ तो दोबारा आपको भी साथ में बोलना है। ऐसे practice करें और सबसे अच्छा रिजल्ट तब आएगा जब आप इसी वीडियो को दो दिन बाद फिर से देखें, साथ में practice करें और उसके बाद लगभग एक हफ्ते बाद फिर से देखें और practice करें। अगर आप तीन बार ये काम कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपको ये सारे के सारे sentences अच्छे से समझ में भी आ जाएंगे और आपकी आदत भी पड़ जाएगी। मैं रटने की बात नहीं कर रही हूँ, बट अगर आप practice साथ में करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये सभी sentences आपको याद हो जाएंगे और ये चीज़ आप खुद देखेंगे। सो, बस आप वीडियो में बने रहिए एंड तक। Guys my name is Kanchan, you are watching me on Vidya Saa. Let's get going. तो हमारा पहला sentence है मैं खुश हूँ, I am happy, I am happy. लेकिन अगर आपको कहना हो मैं खुश रहता हूँ तो यहाँ आप रिमेन का यूज़ कीजिए। I remain happy, I remain happy. मुझे भूख नहीं है, I don't have an appetite. Appetite means भूख। I don't have an appetite. मेरा खाना खाने का मन नहीं है। जब किसी चीज़ का मन नहीं है तो आप फील लाइक का यूज़ करते हैं, नेगेटिव है इसलिए नॉट के साथ। So I don't feel like eating, I don't feel like eating. Video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, उसे क्लिक करके सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए आपको बेल आइकॉन प्रेस करना होगा ताकि आप एक भी नोटिफिकेशन मिस ना करें। उसका नाचने का मन नहीं है, she doesn't feel like dancing, she doesn't feel like dancing. यह मेरी बेवकूफ़ी थी, it was foolish of me, it was foolish of me. मेरा जन्मदिन जनवरी में आता है, my birthday falls in January, my birthday falls in January. तो हमने यहाँ फॉल इन का यूज़ किया।
इस बार क्या हो गया? What went wrong this time? What went wrong this time? चलो खुली हवा में चलते हैं। Let's go out of doors. Let's go out of doors. वह काबू में नहीं है। He is out of hand. He is out of hand. अब देखिए वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेट नहीं किया है, बट काबू में नहीं है मतलब मेरे हाथ में नहीं है, इस तरीके से भी हम बोलते हैं, तो वहाँ से इसे हम ले आ सकते हैं, he is out of hand. वह उखड़ा उखड़ा लग रहा है, क्या बोलेंगे? He looks sullen. He looks sullen. सच्चाई से हटो मत। Don't try to warp out और डोंट वार्प आउट, आप इसे ऐसे भी बोल सकते हो। रोहन हाँ में हाँ मिलाने वाला व्यक्ति है, तो जब कोई कुछ बोलता है तो बस मंजूरी दे देना, हाँ हाँ ठीक है, ऐसे लोगों को हम बोलते हैं yes man. So Rohan is a yes man. वह डर से चीख पड़ी। She yelled with fear. She yelled with fear. तुम अभी तक यहीं हो। You are yet here. You are yet here. यह अपराध है। अपराध की english होती है wrong doing. This is a wrong doing. This is a wrong doing. मैं पूरी तरह भीग गई हूँ। I am soaked. I am soaked. तो पूरे तरीके से पानी से तरबतर होने के लिए हम सोक का यूज़ करते हैं। वह पूरा दिन मेरे साथ था। He was with me throughout the day. He was with me throughout the day. वह मेरा कलम लेकर चला गया है। He has gone away with my pen. He has gone away with my pen. मैं समझा नहीं। I didn't get you. आप किसी को समझ नहीं पाते किसी की बात को तो आप क्या बोलते हैं? मैं समझा नहीं। I didn't get you. हाँ अब मैं समझ गया। Yes I got it now. Yes I got it now. यहाँ आप यू का भी यूज़ कर सकते हैं। Yes I got you now. मैं उससे पक गया हूँ। I am fed up with him. I am fed up with him. हम अगले सप्ताह नए घर में जा रहे हैं। We are moving in next week. We are moving in next week. आप मुझे पूरी कीमत बताइए। पूरी कीमत मतलब total. So tell me the gross amount. Tell me the gross amount.
इनमें से जो sentences आपको याद हो जाए उन्हें आप फटाफट से कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दें। कहते हैं अगर आप लिख भी लेते हैं साथ में तो और भी जल्दी चीज़ें आपको याद होती हैं।
तुमने तो मेरे मुंह की बात कह दी। You took the words out of my mouth. You took the words out of my mouth. ये आपने कब यूज़ किया? जब आप कुछ कहने ही जा रहे थे तब से सामने वाले ने बिल्कुल वही बातें बोल दी जो आप कहना चाह रहे थे, तब आप इसे यूज़ करें। उसने ज़मीन आसमान एक कर दिया। He moved heaven and earth. He moved heaven and earth.
बच्चों जैसी बातें मत करो। Don't talk childish. Don't talk childish. अपना ध्यान पढ़ाई में लगाओ। Turn your attention to study. Turn your attention to study. यहाँ ध्यान दें, पे अटेंशन हम बोलते हैं किसी चीज़ में मन लगाने के लिए, बट टर्न योर अटेंशन आप तब बोलेंगे जब बच्चा पढ़ाई की जगह किसी और चीज़ में मन लगा रहा है, तो आप कह रहे हो उसे छोड़कर पढ़ाई में मन लगाओ। So turn your attention to study. दूध खट्टा होने वाला है, होने वाला है, इसलिए हमने यूज़ किया the milk is on the turn. The milk is on the turn, मतलब अब ये टर्न हो जाएगा। कपड़े निचोड़ दो। Wring out the wet clothes. Wring out the wet clothes. उसने मुझे सुनकर भी अनसुना कर दिया। He turned a deaf ear to me. He turned a deaf ear to me. आगे है, वह अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर देगा। He will ruin his life. He will ruin his life. वह अपने दादाजी की देखभाल करता है। He looks after his grandfather. He looks after his grandfather. वे साठ साल के हो गए हैं। He has turned sixty. He has turned sixty. मैं तुम्हारे पास एक आध सप्ताह के लिए रुकूंगा, मतलब एक सप्ताह भी हो सकता है, उससे थोड़ा ऊपर भी हो सकता है। तो आप क्या बोलेंगे? I will stay with you for a week or so. I will stay with you for a week or so. तो एक आध है इसलिए और सो हमने इसमें ऐड किया। सभी उगते सूर्य की पूजा करते हैं। All worship the rising sun. All worship the rising sun. समय की नज़ाकत को समझो। Understand the delicacy of time. Understand the delicacy of time. मेरे कंधे पर अपना सिर मत रखो। Don't lean your head on my shoulder. Don't lean your head on my shoulder. जो हो गया सो हो गया। Let bygones be bygones. Let bygones be bygones. इसे आप याद कर लें। आप कहाँ की बात कहाँ लेकर जा रहे हैं? Why are you making this about everything? Why are you making this about everything? पचास काम पड़े हैं घर के। There are plenty of chores pending. There are plenty of chores pending. हम Hindi में जब पचास करके कोई चीज़ बोलते हैं तो दैट मीन्स कि बहुत ज़्यादा, इसलिए हमने उसे english में प्लेंटी के साथ बनाया। क्या लेकर शुरू हो गई? Why have you started? अब यहाँ पे सेंस को समझिएगा, इसलिए वाई है, मतलब क्यों लेकर शुरू हो गई, सेंस यही है यहाँ पे, इसलिए वाई हैव यू स्टार्टेड. दस बजे से ऊपर नहीं होना चाहिए। No later than ten o'clock, okay? No later than ten o'clock, okay? मुझे इस बारे में सोच विचार करना होगा। I have to have a think about it. I have to have a think about it, मतलब अच्छे से सोचना होगा। इतनी ज़्यादा कि मैं तुम्हें बता नहीं सकती। So much that I can't even explain. So much that I can't even explain. सब के सब निकम्मे हैं। All of them are good for nothing.
All of them are good for nothing. आप ये हर वक्त क्या बोलते रहते हैं? What are you always on about? What are you always on about? उसे आंख मारने की सज़ा मिली। He got punished for winking at her. He got punished for winking at her. अब यहाँ पे आप समझ सकते हैं किसी लड़की के लिए, इसलिए एट हर यूज़ किया। अब ये एक खर्चा और बढ़ गया। Now this is an additional expense. Now this is an additional expense. इस घर में तो मेरी कोई वैल्यू ही नहीं है। I have no value in this house. I have no value in this house. विपरीत परिस्थितियाँ आपके धैर्य की परीक्षा ले सकती हैं। Adversity can test your patience. Adversity can test your patience.
All right, practice तो आपने बहुत अच्छी किया ना, I am sure कि आप वापस भी आ रहे हैं दो दिन बाद इसी वीडियो में फिर से प्रैक्टिस करने के लिए, ताकि आप कभी ना भूलें। अब बस जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी के साथ, अपने सभी फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा और प्रैक्टिस ज़रूर से कीजिएगा। फिर से मिलती हूँ आपसे अगले लेसन में। जय हिंद।